हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Jobs in Shorts पे। हमेशा की तरह आज मैं फिर से आपके लिए एक नई जॉब vacancy की जानकारी लेकर आया हूं दोस्तों, जो कि हमारे पास निकल कर आई है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी ssc की तरफ से। जी हां दोस्तों, ये जॉब vacancy है SSC Recruitment 2023, जिसे कि बम्पर 307 जूनियर और सीनियर ट्रांसलेटर पोस्ट के लिए जारी किया गया है। सैलरी की बात करें तो ये आपको चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार नौ सौ रुपये पर मंथ तक की मिल जाएगी। वहीं जॉब लोकेशन आपका अक्रॉस इंडिया रहेगा, यानी आपकी पोस्टिंग पूरे भारत में कहीं भी की जा सकती है। अगर बात कर लेते हैं इस फॉर्म का आवेदन करने के लिए अप्लाई मोड क्या रखा गया है, तो इसे कंप्लीटली ऑनलाइन रखा गया है दोस्तों। तो आइए बिना देर किए इस जॉब vacancy के बारे में डिटेल में जान लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों कि कौन-कौन से कैंडिडेट इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। तो ऑल इंडियन कैंडिडेट, चाहे वो पूरे भारत में कहीं भी रहते हों, इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। जॉब लोकेशन आपका अक्रॉस इंडिया रहेगा दोस्तों। वहीं अगर पोस्ट वाइज सैलरी डिटेल्स की बात करें तो जूनियर ट्रांसलेटर के लिए आपको मिल जाएगी पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ तक की सैलरी। वहीं सीनियर ट्रांसलेटर पोस्ट के लिए आपको मिल जाएगी चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ तक की सैलरी। टोटल vacancy 307 है। वहीं अगर कैटेगरी वाइज vacancy डिटेल्स की बात करें तो अनरिजर्व यानी कि जनरल कैटेगरी के लिए एक सौ सत्तावन vacancy है, ओबीसी कैटेगरी के लिए बहत्तर vacancy है, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए 26 vacancy है, एससी कैटेगरी के लिए 38 vacancy है, जबकि एसटी कैटेगरी के लिए 14 vacancy है। इस प्रकार से टोटल vacancy जो है वो 307 है। अगर बात कर लेते हैं दोस्तों एज लिमिट यानी आयु सीमा की, तो अगर आप जनरल कैटेगरी यानी कि अनरिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपकी आयु 18 से लेकर 30 वर्ष के बीच होनी चाहिए। वहीं अगर आप OBC non creamy layer category से बिलोंग करते हो तो आपकी आयु 18 से लेकर 33 वर्ष के बीच होनी चाहिए, जबकि अगर आप एससी एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपकी आयु 18 से लेकर 35 वर्ष के बीच होनी चाहिए। अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें पोस्ट वाइज, तो जूनियर ट्रांसलेटर पोस्ट के लिए जिन कैडेट्स ने मास्टर्स डिग्री कर रखा है हिंदी में या फिर इंग्लिश में, साथ ही हिंदी या इंग्लिश कंपलसरी सब्जेक्ट है उनका, वो इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। या फिर जिन कैडेट्स ने मास्टर्स डिग्री कर रखा है किसी भी सब्जेक्ट्स में इंग्लिश मीडियम से, साथ ही हिंदी उनका एक कंपलसरी सब्जेक्ट है डिग्री यानी कि ग्रेजुएशन या बैचलर्स लेवल पे, वो इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। साथ ही इसमें ध्यान देने योग्य बात यह है दोस्तों कि उनका डिप्लोमा कोर्स किया होना आवश्यक है ट्रांसलेशन में हिंदी टू इंग्लिश या फिर इंग्लिश टू हिंदी 2 साल के एक्सपीरियंस के साथ। इसी प्रकार से अगर बात कर लेते हैं सीनियर ट्रांसलेटर की, तो इसके लिए भी जिन कैडेट्स ने मास्टर्स डिग्री कर रखा है हिंदी या इंग्लिश में, साथ ही एक सब्जेक्ट हिंदी या इंग्लिश है उनका एज ए कंपलसरी सब्जेक्ट, वो इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। या फिर जिन कैडेट्स ने मास्टर्स डिग्री कर रखा है किसी भी सब्जेक्ट में इंग्लिश मीडियम से, साथ ही हिंदी उनका एक कंपलसरी सब्जेक्ट है डिग्री लेवल यानी कि बैचलर्स डिग्री लेवल पे, और उन्होंने डिप्लोमा कोर्स कर रखा है ट्रांसलेशन में हिंदी टू इंग्लिश या फिर इंग्लिश टू हिंदी, या फिर उन्हें तीन साल का एक्सपीरियंस हो रखा है, वो इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। वहीं अगर सिलेक्शन प्रोसीड्योर की बात करें तो यह सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट और डिस्क्रिप्टिव टेस्ट पे बेस्ड होगी। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स को देने होंगे एक सौ रुपये, जबकि एससी, एसटी, पीएच और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए कोई भी आवेदन शुल्क नहीं रखा गया है। उनके लिए एप्लीकेशन फॉर्म बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। अगर वही बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की, तो इस फॉर्म को भरने की प्रक्रिया 22 अगस्त 2023 से स्टार्ट हो जाएगी, जो कि 12 सितंबर 2023 तक चलेगी। वहीं अगर एग्जामिनेशन पैटर्न की बात करें तो इसमें नेगेटिव मार्किंग हुई दोस्तों 0.25 मार्क्स की, यानी कि अगर आप चार क्वेश्चन गलत करते हो तो आपके एक नंबर जो होंगे वो कट जाएंगे, और ये सिर्फ पेपर वन में होगा। अगर पेपर वाइज बात कर ले तो पेपर वन सीबीटी जो होगा उसमें जनरल हिंदी के 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे 100 मार्क्स के, और जनरल इंग्लिश के 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे 100 मार्क्स के। टोटल समय आपको दो घंटा दिया जाएगा। वहीं जो पीएच कैंडिडेट्स है उन्हें दो घंटे 40 मिनट का समय दिया जाएगा। वहीं अगर डिस्क्रिप्टिव पेपर की बात करें तो इसमें आपसे ट्रांसलेशन और ऐसे लिखाया जाएगा, जिसमें कि 200 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे और यहाँ भी आपको दो घंटे का समय दिया जाएगा और पीएच कैंडिडेट्स को दो घंटे 40 मिनट का समय दिया जाएगा। साथ ही इस vacancy से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं वो सारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उस पर क्लिक करके आप इसका Official Notification भी Download कर सकते हो और अपना एप्लीकेशन फॉर्म को भी Download कर सकते हो। अगर फिर भी आपको कोई डाउट है या फिर कोई क्वेश्चन है तो उसे आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो फिर मिलता हूँ दोस्तों एक नए वीडियो में एक नई जॉब vacancy की जानकारी लेकर। जय हिंद।